इसमें जीएनएम हो या बीएससी हो तो सभी फ्रेशर कैंडिडेट जो हैं वो अप्लाई कर सकते हैं। इसमें कोई भी नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सबका हमारे इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है jp nursing guider. मेरा नाम है प्रेश शर्मा और आज हम वीडियो लाए हैं STAFFNURSE की वैकेंसीज पे। कितनी वैकेंसीज होंगी तो मैं बताऊं आपको, तो ये तेरह वैकेंसीज होंगी, ठीक है। कहाँ की तरफ से लाई गई हैं वैकेंसीज तो मैं बात करूं तो ये यूटी एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से, जो दादर नगर हवेली जो है दमन दीव की तरफ से, उसमें directorate of medical and health services ने ये निकाली हैं, ठीक है। बात करें कि ये शॉर्ट टर्म कॉन्ट्रैक्ट बेसिस की वैकेंसीज हैं, ठीक है। ऑफलाइन बेसिस पे आपको इसको फिलअप करना है। लास्ट डेट जो होगी वो छब्बीस सात दो हज़ार बाईस होगी, मतलब छब्बीस तारीख जो है इसी महीने की वो लास्ट डेट है। मगर दोस्तों इसमें एक अच्छी बात है कि इसमें जीएनएम हो या बीएससी हो तो सभी फ्रेशर कैंडिडेट जो हैं वो अप्लाई कर सकते हैं। इसमें कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है और सैलरी भी ट्वेंटी नाइन थाउजेंड पर मंथ है, ठीक है। और एज जो है not exceeding thirty years लिखा हुआ है कि तीस साल से ज़्यादा एज नहीं चाहिए इन्हें, ठीक है। आगे बात करें, देखिए लैब टेक्नीशियन भी हो सकता है, अगर आपके कोई दोस्त हों जिनके पास एक्सपीरियंस ना हो तो वो भी इस पर अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। आगे बात करें तो पॉइंट्स लिखे हुए हैं कि जो कैंडिडेट्स होंगे वो डोमिसाइल सर्टिफिकेट जो होगा वहाँ का, है ना, दमन दीव का और नागर हवेली का, तो उनको प्रेफरेंस दी जाएगी, ठीक है, पहली बात। दूसरी बात की कि कोई भी ट्रांसपोर्ट अलाउंस या फिर कोई भी डी ए टी ए जो होता है वो दिया नहीं जाएगा इंटरव्यू के आने के टाइम पे। साथ में age relaxation shall be considered for qualified and experienced candidate, कि अगर किसी के पास एक्सपीरियंस हो, है ना, तो उसके लिए थोड़ा सा एज रिलैक्सेशन जो है वो लोग वहाँ पे इंटरव्यू के टाइम पे दे सकते हैं, ठीक है। तो उन्होंने रिलैक्सेशन की बात कही है। चलिए आगे बात करते हैं कि the actual number of vacancies may vary as per requirements, कि ये घटाना और बढ़ा भी सकते हैं इस वैकेंसीज को एज पर their requirements. और साथ में कि only those candidates are who are eligible will be called for interview, कि आप अगर, अगर अपना पोस्ट भेज भी देते हैं अपना फॉर्म तो वो लोग चेक करेंगे, अगर आप एलिजिबल होगे उसी क्राइटेरिया के लिए फिर आपको वो लोग कॉल करेंगे इंटरव्यू के लिए, ठीक है। कॉन्टैक्ट नंबर अगर आपको कुछ क्वेरी हो तो ये उनका नंबर है, आप पूछ सकते हैं, ठीक है। आगे बात करते हैं कि ऐसा फॉर्म रहेगा आपका, ठीक है, जिसमें यहाँ पे फोटोग्राफ लगाई जाएगी, आपका नेम ऑफ द पोस्ट आएगा, जैसे STAFFNURSE है उस पोस्ट तो वो लिखिए, आपका ब्लॉक लेटर में आपका नाम आना चाहिए, father's name, full address, mobile number, phone number, email address, है ना, date of birth. Date of birth किसके हिसाब से होगा, छब्बीस सात दो हज़ार बाईस के हिसाब से आप तीस साल से कम के होने चाहिए, ठीक है। और आ-, आगे बात करें हम इसमें तो कैटेगरी भी मेंशन हो सकती है और साथ में उसके ध्यान रखना, इन लोगों ने वैलिड प्रूफ जो आप पोस्ट करोगे इस लेटर के साथ, उसकी एक अटेस्टेड कॉपी भी होनी चाहिए। अटेस्टेड कॉपी का मैं, मैं बता दूं, जो आप फोटो कॉपी निकालोगे उस पर अपना साइन रख के उसको इसके साथ अटैच करके भेजना है, ध्यान रखना है इस बात का। और अगर डोमिसाइल हो तो डोमिसाइल के लिए भी आपका एक अटेस्टेड कॉपी उसमें होनी चाहिए, ठीक है, उसके लिए आपको प्रायोरिटी दी जाएगी, प्रेफरेंस दी जाएगी पोस्ट में। आगे बात करें कि लैंग्वेज नोन पूछा है, मैरिटल स्टेटस पूछा है, आपका क्वालिफिकेशन पूछा गया है कि आपने डिप्लोमा डिग्री कहाँ तक किया है, पूरा पूरा high school, secondary high school, ये सेकेंडरी हाँ सॉरी स्कूल, ये सब इसमें मेंशन किया गया है, ठीक है। वर्क एक्सपीरियंस पूछा गया है, ठीक है, कहाँ से कितना नंबर ऑफ ड्यूटी है वो कर सकते हैं, बट मैंने आपको पहले ही बताया फ्रेशर भी इसमें अलाउड कर सकते हैं, वो उनके इंटरव्यू पे डिपेंड करता है कि वो किसको लेंगे। साथ में लास्ट में एक डिक्लेरेशन दे रखा है कि I fulfil all condition ये और वो, वहाँ पे आपका सिग्नेचर होगा, डेट ऑफ प्लेस आएगा, बस, ठीक है। और आपको ये साथ में जितनी भी कॉपीज़ हैं उसको अटैच कर देनी है साथ। ध्यान रखना इसमें साफ साफ लिखा है कि unsigned application will be rejected, कि आपको साइन करना है, साथ में जो अटेस्टेड कॉपीज़ भी हैं तो इसमें लगानी है, ध्यान रखिएगा। तो दोस्तों धन्यवाद, ऐसे ही हम लेटेस्ट वैकेंसीज आपके लिए लाते रहेंगे। अगर आपने अभी तक इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो जल्दी जाइए वहाँ पे ज्वाइन करिए, क्योंकि डेली टेलीग्राम पे क्विज होते हैं, व्हाट्सएप पे जितने भी आपके डाउट्स होते हैं वो सॉल्व होते हैं, साथ में इंस्टाग्राम पे डेली मोटिवेशनल वीडियोज़ और हम इमेज बेस्ड क्वेश्चन जो है अपलोड करते हैं। धन्यवाद दोस्तों।